त्रिद्वी गर्णिंगन पैट्स में आप सभी का स्वागत है दोस्तो आप सभी के लिए एक छोटा सा वीडियो और जैसे कि आप ये फ्लाबर मेरे देख पा रहा है ये मेरा महती बढ़िया कलर का प्लांट है और अच्छा एज भी है इसकी इस प्लांट की वो भी मैं अभी कर रहे हैं तो उसकी क्वाल्टी किया है वो भी मैं इसी वीडियो में दिखा हूँगा आपको तो चलिए दोस्तों सबसे पहले मैं आपको प्लांट दिखाता हूं उसके बाद मैं आपको स्रीट पॉट की में बाते करेंगे और बहुत ही छोटा सा वीडियो बनेगा दोस्त जैसे कि दोस्तों आप ये प्लांट के कोडेक्स को देख रहे होंगे तो आपको समझ में आ रहा होगा कि ये हमारा काफी एज का प्लांट है और लगबग ये मेरे पास चार से पांस साल का प्लांट है और बहुत ही बढ़िया प्लांट है तो दोस्तों ये है मेरा प्लांट और काफी ओलेज का प्लांट है और इसमें ये सेकंड टाइम में सीट पॉट बना है तो सीट पॉट भी मैं आपको पास से दिखाता हूँ और मुझे लग रहा है कि एक सीट पॉट और सेट हुआ है वो भी मैं भी आपको बताऊंगा और जैसा कि दोस्तों कि हम जानते हैं कि सीट पॉट लेनी के लिए हम हैंड पॉलिनेशन का भी प्रयोग कर सकते हैं और नेचर से जो पॉलिनेट होता है वो भी होता है और इसमें जो है हमारा नेचर से पॉलिनेट हुआ था तो उसी से सीट पॉट बना है और आने वाले समय म हमें पता चलेगा कि हमें सिंगल पैटल मिल रहा है यह जैसे कि फ्लावर जो हमारा डबल पैटल का है तो कैसा फ्लावर मिलेगा वह हम यह देखिए दोस्तों डबल पैटल में का है यह फ्लावर तो चलिए सीट की क्वाल्टी और सीट पॉर्ट को हम हार्वेस्ट करते हैं और यह बहुत ही बढ़िया सीट पॉट था यह देखिए दोस्तों यह तूटने की कगार में था और यह तूट गया था और जैसा कि मैंने एक वीडियो में आपको बताया था कि हमें सीट पॉट को हमने इस तरीके से बांदा हुगा था देखिए यह बांदा है हमने ताकि हमा आपको दिखाता हूं वह कि असके पहले देखिए दोस्तों एक सीट आर इधी बन रहा है और ये भी हमारा नीचर ऑब पॉलेनेट हुआ था और ये बहुत हेल्धी स्ईट पॉट्ध है तो ऐसा है दोस्तों के और चली हमें सीडो का आ abol term देखिया दोस्तों, ये सीड है और ये बहुत ही healthy सीड है और इसमें भी किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है और जैसे की fresh सीड की जो पहचान होती है वो विल्फुल golden color में दिखते हैं, वो इसी type के दिख रहे हैं तो इस वीडियो में बस यही था दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा और इसी के साथ मैं वीडियो को एंड करता हूं आप सभी को बहुत सारा धन्यवाद और कोई फिल्ची को गई होते हो मुझे माप कीजिएगा